Hello students, welcome to my class Polity achiever और मैं आपके साथ यहाँ डॉक्टर शालिनी। आज की क्लास स्टार्ट करने से पहले आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो जब Indian constitution में vice president के बारे में हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पर कुछ आर्टिकल्स हैं जो आर्टिकल 63 से 71 तक हैं। ये सभी आर्टिकल्स vice president के बारे में बात करते हैं। तो इस क्लास में हम लोग एक एक आर्टिकल को यहाँ डिस्कस करेंगे। आर्टिकल 63 ये कहता है कि there shall be a vice president of India. Then next article है आर्टिकल 64 जो ये कहता है कि vice president एक एक्स ऑफिशियो चेयरमैन के तौर पर काम करेंगे फॉर काउंसिल ऑफ स्टेट्स, यानी राज्यसभा के पदेन सभापति के तौर पर काम करेंगे। Now we can discuss functions of vice president under the article 65 which has similarities with American vice president. American vice president जो हैं वो भी सीनेट यानी कि अपर हाउस अमेरिका का जो है वहाँ के चेयरमैन होते हैं। ठीक है, पदेन सभापति कह सकते हैं आप इसको, एक्स ऑफिशियो चेयरमैन भी बोल सकते हैं। तो वही सेम यहाँ इंडिया में भी हम देखते हैं कि जो vice president हैं वो एक्स ऑफिशियो चेयरमैन के तौर पर काम करते हैं काउंसिल ऑफ स्टेट्स के लिए। ठीक है, तो यहाँ पर ये सिमिलैरिटी हो गई है। फंक्शंस जो हैं वो एज अ स्पीकर, जैसे लोकसभा के स्पीकर काम करते हैं, उनके पावर्स और फंक्शंस होते हैं, सेम वही सारे पावर्स एंड फंक्शंस यहाँ चेयरमैन यानी कि जो राज्यसभा के सभापति हैं, हमारे जो vice president हैं, उनके भी होते हैं। ठीक है, देन जब ये एज अ प्रेसिडेंट वर्क करते हैं तो वो सारे पावर्स जो एक प्रेसिडेंट को मिलते हैं हमारे देश में, वो सारे पावर्स जो हैं, फंक्शंस जो हैं, वो vice president उनको यूज़ करते हैं। यहाँ इम्पॉर्टेंट बात एक ये है कि जब vice president as a president उनकी पोस्ट पर आते हैं, उनकी पोस्ट पर काम करते हैं, तो वो मैक्सिमम सिक्स मंथ के लिए होता है। सिक्स मंथ के अंदर नए प्रेसिडेंट के इलेक्शन कराने होते हैं और जब तक इलेक्शन नहीं होंगे तब तक जो vice president है वो एज अ प्रेसिडेंट वर्क करते रहेंगे। So what is the election method for the post of vice president of India? तो आर्टिकल 66 में इसकी बात की गई है। आर्टिकल 66 ये कहता है कि vice president का इलेक्शन पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस मिलकर करेंगे, राज्यसभा एंड लोकसभा। क्या मेथड हो सकता है? तो मेथड है proportional representation by single transferable vote और ये सीक्रेट बैलेट के थ्रू होता है। इसके साथ ही आर्टिकल 66 में vice president की पोस्ट के लिए कुछ कंडीशंस भी बताई गई हैं, जस्ट लाइक uh, उनकी uh, जो एज है वो 35 इयर्स होनी चाहिए या वो इंडियन सिटीज़न हो। इसके साथ ही एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ ये कही गई है कि कोई भी पर्सन जो पार्लियामेंट के दोनों हाउसेस में से किसी का भी मेंबर हो या फिर किसी भी स्टेट लेजिस्लेचर का मेंबर हो, वो vice president नहीं बन सकता। और सपोज़ कि अगर कोई ऐसा पर्सन vice president बनता है तो जिस दिन वो शपथ लेंगे उस डेट से ये माना जाता है कि उन्होंने अपनी जो पार्लियामेंट की मेंबरशिप है या किसी भी स्टेट लेजिस्लेचर की मेंबरशिप है उसे रिज़ाइन कर दिया है। ठीक है, तो यहाँ जो vice president है वो किसी भी पार्लियामेंट के किसी भी हाउस के मेंबर नहीं होते हैं, प्लस किसी भी स्टेट लेजिस्लेचर के भी मेंबर नहीं होते हैं, ये आपको याद रखना है। सो, अब टर्म ऑफ ऑफिस की बात कर लेते हैं। आर्टिकल 67 में ये कहा गया है कि vice president का जो टर्म है वो फाइव इयर्स का होगा, बट इससे पहले भी अगर उनको उनकी पोस्ट से रिज़ाइन करना हो तो वो प्रेसिडेंट को एड्रेस करते हुए अपने सिग्नेचर के साथ रिज़ाइन कर सकते हैं। देन एक और यहाँ पर बात है जो आर्टिकल 67 में कही गई है, वो ये है कि अगर प्रेसिड vice president को उनकी पोस्ट से हटाया जाता है, उनकी पोस्ट से उनको रिमूव किया जाता है, तो क्या प्रोसीजर होगा। राज्यसभा एक ऐसा प्रपोजल रखती है, ऐसा प्रस्ताव पास करती है जो मेजॉरिटी से पास हो जाता है और इसके बाद फिर उस लोकसभा में उसको भेजा जाता है। लोकसभा में वो पास होने के बाद, यानी कि लोकसभा से अप्रूवल मिलने के बाद ही vice president को उनकी पोस्ट से हटाया जा सकता है। ठीक है, यानी कि जो प्रपोजल है वो राज्यसभा में रखा जाएगा, वहाँ मेजॉरिटी से पास होगा, बट इस सारे प्रोसेस में लोकसभा का अप्रूवल बहुत इंपॉर्टेंट होता है और विदाउट इट्स अप्रूवल जो उनका रिमूवल है वो एक्सेप्ट नहीं होगा। देन ये सारा जो प्रोसेस है, यानी कि अगर उनकी पोस्ट से हटाया जा रहा है तो इसके लिए 14 डेज पहले उनको इन्फॉर्म किया जाएगा। सो नाउ आर्टिकल 68 को भी डिस्कस कर लेते हैं। आर्टिकल 68 ये कहता है कि अगर आ, ऐसी कंडीशंस क्रिएट हो जाएं कि अगर vice president रिज़ाइन कर दें या उनको उनकी पोस्ट से हटा दिया जाए, सडनली उनकी डेथ हो जाती है या फिर उनका इलेक्शन जो है वो इलीगल डिक्लेयर कर दिया जाता है, इस तरह की अगर कंडीशंस होती हैं और वो अपना जो टर्म है फाइव ईयर का उसको पूरा करने से पहले ही अपनी पोस्ट से हटा दिए जाते हैं या खाली हो जाती है पोस्ट किसी भी रीज़न से, तो उस वक्त जो नया पर्सन आएगा जिसके लिए नए इलेक्शन होंगे और नया पर्सन जो अपॉइंट होगा वो पूरे फाइव ईयर तक ही रहेगा। अगर कोई भी vice president हैं वो आफ्टर थ्री ईयर, ठीक है, उनको उनकी पोस्ट से रिमूव कर दिया जाता है या पोस्ट वैकेंट हो जाती है, ठीक है, विद इन सिक्स मंथ में न्यू इलेक्शंस होंगे और जो नया पर्सन इलेक्ट होकर आता है एज अ vice president वो उस डेट से, जिस डेट को अपॉइंट होगा उस डेट से वो पूरा फाइव ईयर तक ही रहेगा। ऐसा नहीं है कि भाई दो साल बचे हुए थे तो वो दो साल तक ही रहेंगे, नहीं, अगर नया इलेक्शन होता है, नया पर्सन इलेक्ट होगा तो वो पूरे फाइव ईयर तक ही एज अ vice president काम करेगा अकॉर्डिंग टू आर्टिकल 68। सो अब बात करते हैं आर्टिकल 69 की, जो vice president की शपथ से रिलेटेड है। vice president को शपथ राष्ट्रपति दिलाते हैं और या फिर अगर राष्ट्रपति नहीं है उनकी एब्सेंस में कोई ऐसा पर्सन जिनको वो नॉमिनेट करते हैं कि ये पर्सन vice president को शपथ दिलाएंगे। आर्टिकल सेवेंटी ये कहता है कि अगर कोई ऐसी इमरजेंसी क्रिएट हो जाती है या कोई ऐसी सिचुएशन क्रिएट होती है जो इस चैप्टर में नहीं दी हुई है, ठीक है, जिसके बारे में बात नहीं की गई है अभी तक, तो उससे रिलेटेड जो लॉज हैं वो पार्लियामेंट बना सकती है, ठीक है। तो पार्लियामेंट को यहाँ ये राइट है कि अगर कोई भी ऐसी इमरजेंसी या कोई सिचुएशन न्यू ऐसी क्रिएट होती है तो उससे रिलेटेड वो लॉज बनाए। सो, अब बात करते हैं आर्टिकल 71 की, जो बहुत ही इंपॉर्टेंट आर्टिकल है और प्रेसिडेंट और vice president दोनों से रिलेटेड है। तो ये आर्टिकल बात करता है कि अगर कोई इलेक्शन में आ, कुछ ऐसे मैटर्स या डिस्प्यूट्स क्रिएट हो जाते हैं तो उसका फाइनली जो डिसीज़न है, जांच है, वो सुप्रीम कोर्ट करेगा, ठीक है, और सुप्रीम कोर्ट का डिसीज़न ही फाइनल होगा, ठीक है। अगर सुप्रीम कोर्ट अगर डिसीज़न देता है कि भाई जो इलेक्शन है प्रेसिडेंट और vice president का वो वॉइड डिक्लेयर हो चुका है, तो जिस डेट को वो ये डिसीज़न देते हैं उस डेट से पहले के जितने भी काम उन्होंने किए हैं प्रेसिडेंट और vice president ने, वो इलीगल डिक्लेयर नहीं हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन उस डेट के बाद से वो अपनी पोस्ट पर नहीं रहेंगे और इस तरह की जो भी फंक्शंस हैं उनको वो नहीं कर पाएंगे। तो ये ऐसा आर्टिकल 71 में कहा गया है। तो यहाँ हमने बात की है vice president of India की और ये सारे आर्टिकल्स जो उनसे रिलेटेड हैं वो हमने डिस्कस किए हैं। सो आई होप सो आपको आज की मेरी क्लास अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक एंड सब्सक्राइब करें and also share this YouTube channel. So till then take care, bye bye.